पाठ छह, निर्धन ब्राह्मण का स्वप्न।
Poor Brahmin's dream.
एक गांव में एक निर्धन ब्राह्मण रहता था। वह भीख मांगकर अपना गुजारा करता था।
आज तो बहुत कम भिक्षा मिली।
भीख में उसे जो आटा मिला उसे एक घड़े में भरकर उसने एक खूंटी पर लटका दिया।
आज तो आधे पेट से ही संतोष करना पड़ेगा।
थोड़ी देर बाद उसे नींद आ गई और उसने स्वप्न देखा कि उसके पास बहुत सी गायें हो गई हैं।
अब मेरे पास बहुत पैसा हो गया है। गायों के दूध दही से मेरी आमदनी खूब बढ़ गई है।
स्वप्न में ही उसने देखा कि उसकी शादी हो गई है। यह तो अच्छी बात है स्वामी। फिर उसे दिखाई दिया कि उसके दो तीन बच्चे भी हो गए हैं।
चलो बाहर जाकर खेलो, मुझे तंग मत करो, यह मेरे धंधे का समय है।
बच्चे जिद करने लगे।
बापू, हमें पैसा दो, हमें खेलने के लिए गेंद लेनी है।
तुम जाते हो या फिर मार खानी है?
ब्राह्मण की पत्नी ने उसे रोका, रहने दो जी, क्यों बच्चों को डांटते हो? अब आपके पास तो सब कुछ है।
मैं अपनी मेहनत की कमाई इस तरह बर्बाद नहीं कर सकता।
क्रोध में भरकर ब्राह्मण ने अपनी छड़ी से बच्चों पर प्रहार किया, लेकिन
ओह, मैं स्वप्न देख रहा था।
ब्राह्मण अपना सिर पकड़कर बैठ गया। हवा में किले बनाना मूर्खता के सिवाय कुछ नहीं है।